जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। कल की डेट में मैंने आपको एक जानकारी दिया था नोटिफिकेशन का, जो कि इसरो की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया था और आज की डेट में आपको उस नोटिफिकेशन के तौर पे जो डेट जारी किया गया था, किस डेट से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा, तो आज मैं आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप मोबाइल के द्वारा इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम आपको मोबाइल के द्वारा ही आपको बताएंगे कैसे आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। वैसे आप लैपटॉप से या अदर माध्यम से, आप टैबलेट से भी अप्लाई करना चाहें तो वही प्रोसेस आपका होगा, आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जितने भी छात्र मोबाइल से अप्लाई करना चाहते हैं, आप इस वीडियो को बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा, पूरा प्रोसेस आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। उससे पहले आप ध्यान रखिएगा, इसमें यहाँ पर किन पोस्टों पर भर्ती निकल के आ रही है और किस यहाँ पर पोस्ट पर कितनी सीट खाली है, ये जानना आपके लिए काफ़ी जरूरी है, नहीं तो अप्लाई करते समय आपको यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है, क्योंकि कुछ इसमें सीट ऐसी भी है जिसमें डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर पाएंगे और यहाँ पर जो ग्रेजुएशन है वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यदि यहाँ पर आईटीआई की बात करें तो आईटीआई के लिए यहाँ पर फीटर के छात्र, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के छात्र, वेल्डर के छात्र, मैकेनिकल और यहाँ पर आपको जो देखने को मिल जाता है फार्मासिस्ट, हिंदी टाइपिंग और यहाँ पर लाइट व्हीकल ड्राइवर है और यहाँ पर कुक का यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो आप इसका कैसे अप्लाई कर पाएंगे, चलिए इसके बारे में पूरा प्रोसेस आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है और इसका आप नोटिफिकेशन भी डाउनलोड करके देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप नोटिफिकेशन भी डाउनलोड करके देख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। नोटिफिकेशन आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में देखने को मिल रहा है, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ऊपर click here to apply online वाला ऑप्शन आपको दिख जाएगा। तो सिंपली आप जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो एक नया आपको सामने यहाँ पर वेबसाइट दिख रहा है, इसी वेबसाइट पर आप आ जाएंगे और आपको आना है यहाँ पर नीचे और यहाँ पर आपको देखना है पोस्ट, किस पोस्ट पर आप अप्लाई करना चाहते हैं। यदि आप डिप्लोमा धारक हैं तो डिप्लोमा के लिए यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट मैकेनिकल देखने को मिल जाता है और नीचे आएंगे तो technical assistant electronics and communication देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल देखने को मिल रहा है। तो हम यहाँ पर आईटीआई के छात्र हैं तो हम नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए, जो छात्र फीटर से आईटीआई के हैं वो फीटर के सामने यहाँ पर क्लिक कर लिख रहा होगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के छात्र ध्यान रखिएगा, आपको इस पर क्लिक करना है क्लिक हर टू अप्लाई पे। और जो छात्र इलेक्ट्रीशियन से आईटीआई के हैं वो नीचे आ जाएंगे स्क्रॉल करते हुए, आपको यहाँ पर देखने को मिला है टेक्नीशियन भी इलेक्ट्रीशियन का यहाँ पर आपको देखने को मिले सीट, जिसमें आपको यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है क्लिक हर टू अप्लाई। अपना यहाँ पर ट्रेड देख लीजिएगा और सभी ट्रेड के सामने आपको क्लिक हर टू अप्लाई इस तरह लिखा हुआ नजर आ रहा है, तो अपने ट्रेड के अनुसार आगे इस पर क्लिक कीजिएगा। और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन पे देख सकते हैं। अब आपको करना क्या, मैं आपको यहाँ पर जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर टेक्नीशियन बी का यहाँ पर जो पोस्ट इलेक्ट्रीशियन पे आप अप्लाई करें तो सबसे पहले आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपका नाम क्या है, तो आपका यहाँ पर पूरा नाम आपको फिल करना है। ध्यान रखिएगा कुछ भी गड़बड़ नहीं होना चाहिए।
अपना पूरा नाम यहाँ पर लिखिएगा और लिखते समय आप यहाँ पर मिला लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको ईमेल आईडी यहाँ पर फिल करना है। ईमेल आईडी आप वही फिल कीजिएगा जो हमेशा एक्टिव है। दूसरा यहाँ पर कह रहा है कि रीटाइप ईमेल आईडी, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कॉपी पेस्ट वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल नहीं है, आपको ईमेल आईडी यहाँ पर लिखना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा कॉपी पेस्ट करेंगे तो ये आपका नहीं होगा, क्योंकि इसमें जो आप ईमेल आईडी लिखेंगे वही ईमेल आईडी आपको इसमें फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट कीजिएगा, मेल है तो मेल, वैसे यहाँ पर मेल की ही सीट है। इसके बाद यहाँ पर मैरिड स्टेटस तो सिंगल बिल्कुल सही है। इसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट कैटेगरी का ऑप्शन दिख रहा होगा, किस कैटेगरी के अंतर्गत आप आ रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि आप पीडब्ल्यूडी के अंतर्गत आ रहे हैं, तो इसके अंतर्गत आ रहे हैं तो यस कीजिएगा। यहाँ पर यस और नो का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यदि आप इसके अंतर्गत आ रहे हैं तो यस कीजिएगा, अन्यथा आप नो कर दीजिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर कुछ अदर चीज पूछ रहा है, जैसे कि आप सर्विस मैन है, एक्स सर्विस मैन के अंतर्गत आ रहे हैं तो यस करना होता है। यदि आप इसके अंतर्गत आ रहे हैं तो यस कीजिएगा, यदि आप इसके अंतर्गत नहीं आ रहे हैं तो नो कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि आप P S U government state से, मतलब कि आपने जो यहाँ पर वर्किंग जो सेंट्रल है वो गवर्नमेंट से है, स्टेट से या किस तरह के है, तो इसमें आप नो रहने दीजिएगा। इसी तरह आप इस सब कुछ यहाँ पर नो रहने दीजिएगा। अब यहाँ पर आपको करना है क्या, आप यहाँ पर देखिए इसमें फादर्स नेम, हस्बैंड्स नेम और यहाँ पर गार्जियन नेम लिखा है, तो अपने पिताजी का यहाँ पर नाम, नाम लिखिएगा, पूरा यहाँ पर फुल आपका होना चाहिए। और ध्यान रखिएगा आपको श्री लगाने की कोई जरूरत नहीं, बिल्कुल आप ध्यान रखिएगा, बहुत सारे छात्र ऐसी गलती करते हैं, तो बिल्कुल आप ऐसा नहीं कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर हाउस नंबर पूछ रहा है, तो आपको यदि हाउस नंबर नहीं मालूम है तो आप निर्वाचन कार्ड अपना देखिएगा, उस पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपका यहाँ पर विलेज का नाम यहाँ पर पूछ रहा है, आपका गांव का क्या नाम है वो लिखिएगा। उसके बाद पोस्ट ऑफिस का यहाँ पर आपका पोस्ट ऑफिस कहाँ है वो लिखिएगा। डिस्ट्रिक्ट आपका कहाँ है, डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर लिखना है। और नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर जो स्टेट यहाँ पर है आपको स्टेट चूज करने को ऑप्शन मिल जाएगा कि किस स्टेट के आप रहने वाले हैं, मतलब कि आप किस राज्य के रहने वाले हैं। इसके बाद यहाँ पर पिन कोड देखिए, आपका जो पोस्ट ऑफिस का पिन कोड होगा, आपको यहाँ पर पिन कोड यहाँ पर क्लिक करने के आपको इस पे फिल करना है। जो आपका होता है वे छह अंक का आपका होता है पिन कोड, वो आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर अल्टरनेट कंटेक्ट नंबर, मतलब कि एक आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल करना है और यहाँ पर अलग से आपका मोबाइल नंबर रहेगा, दो मोबाइल नंबर दे सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है नियरेस्ट रेलवे स्टेशन, जो आपके नज़दीकी रेलवे स्टेशन होगा आप यहाँ पर स्टेशन चूज कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, तो यहाँ पर क्वालिफाइंग जो एग्जाम है आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिले, जैसे कि आप यहाँ पर देखिए आईटीआई धारक यदि आप होंगे तो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल ट्रेड से आपका होना चाहिए, एनटीसी सर्टिफिकेट साथ में होना चाहिए और यहाँ पर एनएससी इलेक्ट्रिकल ट्रेड होना चाहिए। और यदि आप यहाँ पर जो इलेक्ट्रिकल ट्रेड वाले हैं वो भी ध्यान रखिएगा, इसमें आईटीआई एनटीसी प्लस एनएससी मांगा गया था, तो आपके पास कौन सा क्वालिफिकेशन आप यहाँ पर चूज कर लीजिएगा। तो यहाँ पर एनएससी सर्टिफिकेट जिनके पास होगा तो वो भी यहाँ पर टिक कीजिएगा यहाँ पर, और जिसके पास आईटीआई धारक होंगे वो इस पर क्लिक कीजिएगा। और साथ में एनटीसी सर्टिफिकेट मांगा गया, नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट, तो आपके पास होना चाहिए। तो हम सिंपली यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपका पासिंग ईयर क्या है, सब कुछ आपको यहाँ पर फिलअप करना है। तो पासिंग ईयर आपको नहीं मालूम होगा तो मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान रखिएगा। जब आईटीआई का आप यहाँ पर देखेंगे सर्टिफिकेट जो आधार कार्ड जैसा होता है तो उस पर आपको लिखा हुआ नीचे आपको नजर आएगा, वहाँ पर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा मंथ एंड ईयर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है कि आपका जो पासिंग ईयर है वो क्या है। तो इस तरह आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर देखिए कितना आपने अंक यहाँ पर आप प्राप्त किया और कितने अंक का था, ये सारी चीज़ आपको क्रम वाइज फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर क्लास डिवीजन आपको फिल करना है, आपका क्लास डिवीजन क्या था, फर्स्ट था, सेकेंड था या थर्ड था। इसके बाद यहाँ पर ड्यूरेशन आप कोर्स, मतलब कि एक साल का आप कोर्स करें या दो साल का, ये आपको यहाँ पर चूज करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखिए IT NTC certificate detail यहाँ पर मांगा गया, तो यहाँ पर ट्रेड डिटेल्स आपको देना पड़ेगा, मतलब कि आप किस ट्रेड से आईटीआई किए हैं, इलेक्ट्रीशियन से किए हैं या आप हीटर से किए हैं। तो नॉर्मली आप इलेक्ट्रीशियन के अप्लाई करें तो आपको यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन ट्रेड यहाँ पर आपको फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए साथियों नीचे आप आ जाएंगे तो यहाँ पर मंथ ईयर और यहाँ पर आपको पासिंग एक और यहाँ पर देखने को मिला है, जो कि एनएससी जो डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करने का प्रोसेस देखने को मिला है। तो जैसे आपने ऊपर सेम प्रोसेस देखा उसी तरह आपको एनएससी डिटेल्स में आपको यहाँ पर फिल करना है, बिल्कुल आपको उसी तरह ये प्रोसेस देखने को मिल जाएगा। कितने साल का कोर्स था ये आपको फिल करना है, ट्रेड यहाँ पर आपको फिल करना है। और यहाँ पर नीचे आप आएंगे तो अब यहाँ पर जो असली काम है वो शुरू होता है, जिसे कि आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा वो आपका जो होगा फोटो। और फोटोग्राफ यहाँ पर जो ध्यान दीजिएगा, ये जो इसका जो साइज रखा गया केवल जेपीजी और जेपीईजी में एक्सेप्ट किया जाएगा और 50 केबी से जो होना चाहिए वो अधिक नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर आगे कह रहा है सिग्नेचर, सिग्नेचर का साइज भी आपका 50 केजी ही केबी ही रखा गया, उससे ज़्यादा नहीं रखा गया। इसके बाद सर्टिफिकेट अपलोड करने की बात कही गई है और ये पीडीएफ फॉर्मेट में आपका अपलोड होगा पीडीएफ में, और इसका यहाँ पर चूज करके आप यहाँ से अपलोड करेंगे। और ध्यान रखिएगा पीडीएफ में और 10 एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये सभी फिल करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको नेक्स्ट स्टेप का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली आपको नेक्स्ट स्टेप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं पूरा यहाँ पर फिलअप करके उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपको बताता हूँ, अगला स्टेप आपको क्या करना पड़ेगा। जैसे आप फॉर्म को फिलअप करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इससे पहले एक पेज ओपन होगा जिसमें आपने जो भी फिलअप आपने किया होगा सब कुछ आपको क्रम वाइज वहाँ पे मिलाने के लिए कहा जाएगा। उसके बाद आप जैसे ही नेक्स्ट पे करेंगे तो यहाँ पर फीस पेमेंट करने के लिए कहा जाएगा। तो मैं ये आपको जो फॉर्म है एक डेमो की तरफ बता रहा हूँ, मुझे ये फॉर्म को फिलअप नहीं करना है। आप फिलअप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सारी डिटेल फिल करके आप यहाँ पर शो डिटेल पे करके आप इसका फीस पेमेंट कर सकते हैं और यहाँ से आप आसानी से फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। I hope आपको जानकारी पसंद आई होगी, तो इस वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।